Patna railway junction को देश का सबसे बड़ा वेटिंग रूम की सौगात मिली है। इस वेटिंग रूम में एक साथ पाँच सौ यात्री इंतजार कर सकेंगे। जी हां, पटना जंक्शन पर यात्रियों को एक साथ कई नई सुविधाओं की सौगात दी गई है। इन सुविधाओं का उद्घाटन केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने किया। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने भी डी आर एम रंजन प्रकाश ठाकुर को बधाई देते हुए कहा कि रेलवे का निरंतर विकास हो रहा है और पूरे दानापुर मंडल का बखूबी विकास हो रहा है। उन्होंने कहा कि वही पटना है और वही लोग हैं, लेकिन बदलाव है तो ये कि भारत सरकार कैसे ईमानदारी और संकल्प के साथ काम कर रही है। केंद्रीय मंत्री ने बताया कि रेलवे में आने वाले पांच वर्षों में पचास लाख करोड़ रुपए का खर्च किया जाएगा। आर जे डी के युवराज यानी तेजस्वी के तेवर कुछ बदले बदले से है। लोकसभा चुनाव के बाद शायद ये पहला मौका है जब तेजस्वी का तेवर देखने लायक है। कल तक जो तेजस्वी पार्टी की गतिविधियों से भागा करते थे, आज पाठशाला लगाकर न सिर्फ अपने रणबांकुरों को गुरु मंत्र दे रहे हैं, बल्कि इसी बहाने अपने बड़े भाई और पार्टी नेता तेज प्रताप यादव को अल्टीमेटम भी दे रहे हैं। यकीन मानिए, tejashwi yadav ने अपनी पार्टी के युवा कार्यकर्ताओं को चेतावनी देते हुए कहा कि जो लोग हमारे आगे पीछे घूमते हैं और अपना चेहरा चमकाने में रहते हैं, वो सावधान हो जाए। जो लोग पार्टी के प्रति ईमानदार नहीं है, वो भी संभल जाए। अब ना ही मैं उन्हें कोई मौका देने वाला हूं और ना ही किसी के फोन की सिफारिश पर उनके प्रति नरमी बरतने वाला हूं। बीजेपी जे डी यू के बीच आपसी खींचतान के बीच आर जे डी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष Raghuvansh Prasad सिंह ने एक बार फिर अपने बयान से बिहार की राजनीति में हलचल ला दी है। खबर के अनुसार आर जे डी नेता ने दावा किया है कि जे डी यू और आर जे डी में अंदर खाने बातचीत शुरू हो गई है और बहुत जल्द इसका परिणाम भी सामने आ जाएगा। उन्होंने कहा है कि बीजेपी nitish kumar को फिनिश करना चाहती है, इस वजह से वो आर जे डी के साथ आएंगे। हालांकि बिहार सरकार में मंत्री संजय झा ने साफ कहा है कि एन डी ए एकजुट है और दो हज़ार बीस का चुनाव साथ मिलकर लड़ा जाएगा। उन्होंने दावा किया है कि दो हज़ार बीस में दो हज़ार दस से भी ज्यादा सीटों पर एन डी ए को जीत मिलने जा रही है। उन्होंने ये भी कहा कि अब कौन कहा क्या बोल रहा है, हमें नहीं लगता है कि उसमें जाने की आवश्यकता है। राज्य सरकार के सात निश्चयों में से युवाओं की जुड़ी योजनाओं पर लोगों की राय जानने का अभियान चलाया जाएगा। मुख्यमंत्री nitish kumar की अध्यक्षता में बिहार विकास मिशन के शासी निकाय की छठी बैठक मुख्यमंत्री सचिवालय में हुई। इसमें कुशल युवा कार्यक्रम और स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड का असर पता करने के साथ साथ बैंकों द्वारा दिए जाने वाले शिक्षा कर्ज की भी पड़ताल करने का भी फैसला लिया गया है। सरकार की चिंता स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड के लिए आवेदनों की घटती संख्या को लेकर भी है। मुख्यमंत्री ने कहा कि स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड में आवेदनों की संख्या में आ रही कमी का विश्लेषण किया जाना चाहिए। राज्य शिक्षा वित्त निगम से छात्रों को शिक्षा कर्ज मिलने में किसी प्रकार की समस्या नहीं हो, इसका ध्यान रखना होगा।
असदुद्दीन ओवैसी की A I M I am Bihar की सभी दो सौ तैंतालीस विधानसभा क्षेत्रों में चुनाव लड़ेगी। पार्टी सीमांचल से बाहर निकलकर सभी विधानसभा क्षेत्रों में अपनी ताकत बढ़ाएगी। इसकी तैयारी शुरू हो गई है। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल ईमान ने शनिवार को यह घोषणा की है। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी के निर्देश पर यह निर्णय लिया गया है। उन्होंने कहा है कि पार्टी का कार्यक्रम राज्य भर में लगातार चलाएगा और लोगों को पार्टी से जोड़ा जाएगा। पार्टी ने एक लाख से अधिक सदस्य बनाने का लक्ष्य रखा है। वहीं पार्टी के राष्ट्रीय समिति ने निर्णय लिया है कि बिहार के चुनाव में शिक्षा, स्वास्थ्य, भ्रष्टाचार का मुद्दा बनाया जाएगा। ब्यूरो रिपोर्ट, bihar tak।